यह कहानी एक कुत्ते और एक बिल्ली की है जो जंगल में रहते थे। कुत्ता बहुत मेहनती था और हमेशा अपने काम में लगा रहता था। वह अपने परिवार की देखभाल करता था और हर दिन शिकार करके खाना लाता था। दूसरी ओर बिल्ली आलसी थी और हमेशा आराम करना पसंद करती थी। वह कुत्ते की मेहनत का मजाक उड़ाती थी और कहती थी कि जीवन का आनंद लेना चाहिए, न कि मेहनत में अपना समय बर्बाद करना। एक दिन जंगल में बहुत बड़ा तूफान आया और सारे जानवरों को अपनी जान बचाने के लिए सुरक्षित स्थान की तलाश करनी पड़ी। कुत्ते ने अपनी मेहनत से बनाए गए मजबूत घर में अपने परिवार को सुरक्षित रखा। लेकिन बिल्ली, जिसके पास कोई ठोस आश्रय नहीं था, बारिश और तूफान से बचने के लिए इधर उधर भटकती रही। तूफान के बाद जब सब कुछ शांत हुआ तो बिल्ली को अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने समझा कि कुत्ते की मेहनत और समर्पण ने ही उसे और उसके परिवार को सुरक्षित रखा। बिल्ली ने कुत्ते से माफी मांगी और कहा कि वह भी अब मेहनत करेगी और अपने लिए एक सुरक्षित आश्रय बनाएगी। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि मेहनत और समर्पण से ही जीवन में सफलता और सुरक्षा मिलती है। आलस और आराम में जीवन बिताना हमें कभी भी सही मायनों में सुरक्षित और संतुष्ट नहीं कर सकता।
एक समय की बात है, एक कुत्ता और एक बिल्ली जंगल में रहते थे। कुत्ता हमेशा मेहनत करता और अपने भविष्य के लिए चीजें जमा करता। वह खाने की तलाश में दूर दूर तक घूमता और मेहनत से अपना पेट भरता। वहीं बिल्ली आलसी थी और केवल आराम करना पसंद करती थी। वह सोचती थी कि कुत्ते की तरह मेहनत करने की कोई जरूरत नहीं है। एक दिन जंगल में बहुत भारी बारिश हुई और चारों तरफ पानी भर गया। कुत्ते ने अपनी मेहनत से जो खाना जमा किया था उसे अपने घर में सुरक्षित रखा और आराम से बारिश का सामना किया। लेकिन बिल्ली के पास कोई खाना नहीं था और वह भूखी रह गई। उसने कुत्ते से मदद मांगी, लेकिन कुत्ते ने कहा, तुम्हें भी मेहनत करनी चाहिए थी। अब तुम मेरी मदद की उम्मीद कैसे कर सकती हो? बिल्ली को अपनी गलती का एहसास हुआ और उसने कुत्ते से माफी मांगी। उसने कहा, अब से मैं भी मेहनत करूंगी और भविष्य के लिए तैयारी करूंगी। कुत्ते ने उसे माफ कर दिया और दोनों ने साथ मिलकर मेहनत करना शुरू कर दिया। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि मेहनत और तैयारी का कोई विकल्प नहीं है। केवल आलस और आराम से जीवन नहीं चल सकता। अगर हम मेहनत करेंगे तो मुश्किल समय में भी हमें परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमें लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों को शेयर करें। धन्यवाद।